नमस्कार, एनकाउंटरमध्ये आपलं स्वागत। एनकाउंटरमध्ये आज आपल्यासोबत आहे बीजेपीचे युवा खासदार आणि बीसीसीआयचे नवीन अध्यक्ष अनुराग ठाकुर जी। अनुराग, एनकाउंटर में आपका स्वागत है। आज आपका एनकाउंटर होने वाला है।
धन्यवाद प्रीति, इस एनकाउंटर का इंतज़ार था।
अरे
और आप तो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं।
हाँ जरूर, अब तक 250 एनकाउंटर हो गया है।
चलिए, हो सकता है बचाव हो जाए।
<laughs> अनुराग, मेरा पहला सवाल तो ये है कि सबसे पहले तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आप नए अध्यक्ष बने हैं। आपको क्या लगता है अभी सबसे पहली प्रायोरिटीज़ आपकी क्या होगी? क्या लोढ़ा कमेटी की जो सिफारिशें है उसको अमल में लाना या कोर्ट में जो केस चल रहा है, किस तरीके से काफ़ी चैलेंजिंग है आपके लिए ये?
देखिए, मुझे लगता है कि ऐसा अवसर मिला है जिससे भारतीय क्रिकेट के चेहरे को बदला जा सकता है और इसके माध्यम से मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है, वो फ़ैन जो इस खेल को बहुत लोकप्रिय बनाता है, वो खिलाड़ी जो अपनी भूमिका अच्छी तरह से निभाते हैं, अपनी परफॉर्मेंस के माध्यम से करोड़ों युवाओं को प्रेरित करते हैं। ये देश जिसके लिए ये खेल इतना महत्वपूर्ण है, उसका नाम सदा नंबर वन किसी भी फॉर्मेट में रहे, चाहे वो टी ट्वेंटी हो, वनडे हो, टेस्ट हो, हर एक क्षेत्र में हम नंबर वन टीम बने और महिलाओं की टीम भी सन 2020 तक नंबर वन दुनिया की टीम बने।
लेकिन जैसे कि आपने महिलाओं की टीम की बात की है, जिस तरीके से आईपीएल है, तो क्या महिला लीग को लेकर भी कोई प्रस्ताव है आपके सामने कि उस तरह की कोई सीरीज शुरू की जाए?
देखिए, पहले तो मैं हर, हरमनप्रीत कौर को बधाई देना चाहूँगा कि बिग बैश जो ऑस्ट्रेलियन लीग है उसमें सिडनी थंडर्स में वो पहली भारतीय महिला है जिसका चयन हुआ है। और हम अपनी यहाँ पर भी अगले क्या कदम उठाने वाले हैं ये मैं तय नहीं कर रहा। मैंने वुमेन कमेटी को कहा है कि मुझे जुलाई के अंत से पहले पहले आप एक रिपोर्ट पेश कीजिए कि अगले चार वर्षों में हम हिंदुस्तान की महिला टीम को नंबर वन कैसे बनाएं, और मैं आपके सामने पेश करूंगा।
इसके अलावा जैसे कि मैंने बात की थी लोढ़ा कमेटी की जो सिफारिश है उस पर कितने सीरियस है आप?
देखिए, लोधा कमेटी के ऊपर मीडिया चर्चा करता हुआ कोर्ट में चर्चाएं हैं, हमें उस पर कई आपत्तियां थी जो हमने कोर्ट में कही हैं। हम नहीं चाहते कि देश की क्रिकेट वापस 1980 के दशक में चली जाए। बीसीसीआई ने पिछले कई वर्षों में लगातार अच्छा काम किया है और आज भी जिस तरह से कोई आलोचना करता है आईपीएल की कि आईपीएल क्यों, अब मैं आपसे ये कहना चाहता हूं आईपीएल क्यों? आईपीएल सबसे बड़ी एंटरटेनर है फैन की, सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है एडवर्टाइजर्स के लिए अपने प्रोडक्ट को मार्केट करने के लिए, ब्रॉडकास्टर के लिए सबसे ज़्यादा आई बॉल्स जो आप समझ सकती हैं वो, और एक अच्छा उनके लिए एक प्रोडक्ट वो मिलता है, और खिलाड़ी के लिए, उभरते हुए खिलाड़ी के लिए और करंट खिलाड़ी के लिए ग्लोरी और मनी ये दोनों देता है, लोकप्रियता भी और पैसा भी देता है। ये हिंदुस्तान के टीवी का सबसे बड़ा प्रोडक्ट है और इस आईपीएल के सीज़न के समय कोई बड़ी टिकट का मूवी लॉन्च नहीं होती, कोई बड़ा टीवी सीरियल लॉन्च नहीं होता। इससे पता चलता है कितनी लोकप्रिय खेल है। दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली लीग आईपीएल है।
और अपने आप में हिंदुस्तान के क्रिकेट टीवी का सबसे बड़ा प्रोडक्ट है।
लेकिन जैसे कि आपने आईपीएल की बात की, इस बार भी आईपीएल की कुछ ही मैच मुंबई में हो पाई और उसके बाद आईपीएल के वेन्यू को शिफ्ट करना पड़ा सूखे के कारण, तो किया जाए, क्या ये प्रस्ताव अभी सामने है 2017 के लिए?
मेरा देश भारत है और भारत के लिए एक आईपीएल का सीज़न दो महीने में तीन हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा की इकोनॉमिक आउटपुट करता है। आप अंदाज़ा लगाइए कितने लोगों के लिए रोजगार के अवसर, स्वरोजगार के अवसर वो मिलते हैं। अगर ये बाहर चले जाएगा तो देश का नुकसान होगा, लेकिन कुछ निर्णय जो अंतिम समय पर आते हैं उससे खेल का, खिलाड़ियों का और दर्शकों का सभी का नुकसान होता है। लेकिन बीसीसीआई ने उसके बावजूद आईपीएल सक्सेसफुल तरीके से कराया, सफल करवाया, दूसरे वेन्यूज पर भी करवाया और लगातार जो अड़चने हमारे सामने आती हैं उसके बावजूद हमने क्रिकेट को और लोकप्रिय बनाया है। हम आईपीएल का एक और फॉर्मेट है कि उसको मिनी आईपीएल कह लीजिए, अभी उसका नाम हमने तय नहीं किया है, कि देश से बाहर एक छोटा फॉर्मेट है, दो हफ्ते के अंदर उस टूर्नामेंट को किया जाए ताकि आईपीएल को विदेशों में भी जो रहने वाले भारतीय और बाकी खेल प्रेमी हैं उनके बीच में भी लोकप्रिय बनाया जा सके।
तो ये मिनी आईपीएल कब होगा और उसका फॉर्मेट क्या होगा, कितनी टीमें होगी उसमें?
यही आठ फ्रेंचाइजी खेलेंगे। हिंदुस्तान में सितंबर महीने में बहुत बारिश होती है, नहीं खेला जा सकता, इसलिए अलग देश में जाकर खेला जाए, लेकिन पैसा भारत के अंदर आएगा, भारत के खिलाड़ियों को मिलेगा और भारत की अर्थव्यवस्था में आएगा।
तो कुछ सोचा है कि सितंबर में मिनी आईपीएल कहाँ होगा?
वो वेन्यू अभी तय करना है, कितने मैचेस होंगे, कितने समय में होंगे, किन किन स्थानों पर होंगे, सब तय होने अभी बाकी है।
इसके अलावा जैसे कि हाल ही में अनिल कुंबले का चयन हुआ है टीम कोच के लिए, तो इसके सामने बहुत सारे लाइक ऑप्शन थे, रवि शास्त्री का नाम था, कई सारे फॉरेनर्स भी इसमें बनना चाहते थे, तो अनिल कुंबले को बनाने के पीछे का मकसद क्या है?
सत्तावन लोगों ने अप्लाई किया और हमने क्रिकेट एडवाइजरी कमेटी में सचिन तेंदुलकर, वीवीएस लक्ष्मण, सौरव गांगुली को नाम देकर उनको कहा कि आप चिन्हित कीजिए कौन अच्छा हो सकता है। उन्होंने कुछ लोगों के नाम मुझे अंत में सुझाए कि आप इनमें से कोई एक चुन लीजिए और उसमें से अंतिम निर्णय मैंने अनिल कुंबले पर किया, क्योंकि अनिल कुंबले ने भारत के बहुत सारे मैच जिताए हैं। सबसे ज़्यादा विकेट टेकर अनिल कुंबले भारत के लिए हैं और अपने खेल खेल के समय भी जब वो खेलते थे देश के लिए, कई मैचेस जिताने के साथ साथ दस विकेट लेने वाला कोई एक खिलाड़ी है तो अनिल कुंबले है और उनका एक एक्सपीरियंस है एडमिनिस्ट्रेशन का भी सारा, तो इसलिए एक वर्ष का उनको समय दिया गया है। वो अच्छा करेंगे तो उनको और लंबा समय दिया जाएगा।
आता वेळ झाली आहे एक ब्रेकची. ब्रेक नंतर आपण पुन्हा गप्पा मारणार आहोत अनुराग ठाकूर बरोबर. ब्रेक नंतर तुमच्या सगळ्यांच्या पुन्हा स्वागत. इसके अलावा अनुराग, जैसे कि पिछले कुछ समय में देखा गया कि टेस्ट मैच देखने के लिए ज़्यादा क्राउड नहीं आ रहा है, तो उसको कैसे, कि आजकल हर कोई 2020 मैच देखना ज़्यादा प्रीफर कर रहा है।
देखिए, समय बदला है। पहले शादियां पंद्रह पंद्रह सात सात दिन की होती थी, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन का समय नहीं होता था, लोग पैदल चल कर आते थे, लंबा सफ़र करके आते थे, ज़्यादा देर रुकते थे। आज समय में बदलाव आया तो लोग एक दिन की शादी में भी मुश्किल से कुछ घंटे के लिए पहुंच पाते हैं। समय बदला है। आज लोगों के पास पाँच दिन का मैच देखने का हो सकता है समय ना हो, उतना रोमांचक ना हो और टी ट्वेंटी का फॉर्मेट ज़्यादा अच्छा लगता हो। तो ये मैं तय नहीं करता, आप तय नहीं करते, ये दर्शक तय करते हैं उनको क्या पसंद आता है। अपनी दुकान, अपना दफ्तर बंद करके शाम को आके तीन घंटे आईपीएल देखा हो सकता है बहुत अच्छा हो, लेकिन जो ट्रेडिशनल एक क्रिकेट फैन है उसको आज भी टेस्ट मैच देखने का आनंद आता है। तो हमने सारे फॉर्मेट इकट्ठे रखकर काम किया है। अगले पाँच वर्षों में छियालीस टेस्ट मैच, छिहत्तर वनडे और इक्कीस टी ट्वेंटी मैच का खेलेंगे ताकि हर किसी को कुछ ना कुछ मिलता जाए। और इसके अलावा आईपीएल भी होगा। तो आपने आप देखिए कि बहुत बैलेंस हमने किया है। ट्रेडिशनल खेल को भी नहीं मरने दिया, उसको जीवित रखा है। और मैंने तो ये भी कहा है कि हर टेस्ट मैच में कम से कम 10 परसेंट टिकटें फ्री ऑफ कॉस्ट स्टूडेंट्स के लिए और दिव्यांग के लिए दिए जाएगी। इससे क्या लाभ मिलेगा? मान लीजिए मुंबई में तीस हज़ार की क्षमता का स्टेडियम है, तो तीन हज़ार तो कम से कम टिकट विद्यार्थियों के लिए जाएगी, दिव्यांग के लिए जाएगी, तो उससे नए बच्चों को आने का, देखने का अवसर मिलेगा। हिमाचल में मैंने क्या किया है, मैंने स्वच्छ हिमाचल कैंपेन चलाया, पढ़ाई भी सफाई भी। वर्ल्ड कप के दौरान हजारों बच्चों को जिन्होंने सफाई की उनको स्टेडियम में पहुंचा के क्रिकेट देखने का अवसर दिया। अब इस साल जब मैं पहला टेस्ट मैच करवाने वाला हूं तो फिर इंसेंटिवाइज करने वाला हूं। तीस हजार लोग हिमाचल में मुफ्त में टेस्ट मैच देखेंगे जो केवल स्वच्छता अभियान के साथ जुड़ेंगे और उनको वापस स्टेडियम में आकर पहला मैच, टेस्ट मैच हिमाचल का देखने का अवसर मिलेगा। ऐतिहासिक क्षणों को अपने जीवन भर याद रखेंगे।
कुछ लोगों का ये भी कहना है कि आप सिर्फ धर्मशाला के उसको ही क्यों प्रमोट करते हैं, जैसे इंडिया पाकिस्तान मैच की भी पहले बात आई थी तो वही आने का प्रस्ताव रखा कि नहीं वही होनी है।
देखिए, मैंने ये नहीं कहा वहाँ सेमीफाइनल कराओ फाइनल कराओ, ये आईसीसी तय करता है। और दूसरी बात वहाँ पर आती है, धर्मशाला देश का नहीं दुनिया का सबसे खूबसूरत स्टेडियम है। आज दुनिया की टीम समय आकर कहती है कि हमें धर्मशाला खेलने का अवसर दीजिए। अगर न्यूजीलैंड, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया आ रही है तो हर किसी के मन में रहता है कि एक गेम तो हमें धर्मशाला खिला दो। वो पहाड़ों की सुंदरता, वो स्टेडियम का अपना एक रोमांच, वो अपने आप में बहुत खूबसूरती है। और ये चार दिन की हमारी जो पहला बीसीसीआई का एनुअल क्रिकेट कॉन्क्लेव हुआ है, आप पूछिए बीसीसीआई के सदस्यों से, चार दिन परिवार के सदस्यों की तरह मेंबर्स का रहना, आपस में बातचीत करना, खूबसूरत वातावरण होना, तो अपने आप में एक बहुत अच्छी छवि उसकी जाती है।
अनुराग, जैसे कि ये भी आ रहा था कि जब आप बीसीसीआई चीफ बने तब कि सेंट्रल में आपकी गवर्नमेंट है इसीलिए आपका चयन हुआ, ऐसा भी कुछ क्रिटिक्स का कहना था।
सेंट्रल में गवर्नमेंट हमारी आज से 18 महीने पहले भी थी, जब मैं एक वोट से चुनाव जीता था।
उस समय हमारी सरकार नहीं थी जब मैं ज्वाइंट सेक्रेटरी बोर्ड का बना था। मैं सन 2000 में हिमाचल प्रदेश क्रिकेट संघ का अध्यक्ष बना और पिछले 16 साल से हिंदुस्तान के किसी भी क्रिकेट एसोसिएशन का सबसे युवा अध्यक्ष 16 साल पहले भी था, आज भी हूँ। और काम करके दिखाया, छह नए स्टेडियम बनाए हैं, हिमाचल की टीम को राष्ट्रीय विजेता बनाया है, कई खिलाड़ी देश की टीम में खेले हैं और बीसीसीआई में कई पोजीशंस पर काम करने के बाद आज यहाँ पहुँचा हूँ। उम्र कम हो सकती है पर बीसीसीआई के वेटरन्स में से एक हूँ।
जैसे कि कुछ, जैसे कि हर वक्त यही कोई किसी ने अपोज भी नहीं किया।
और मेरा चुनाव सर्वसम्मति से हुआ प्रीति जी, कोई चुनाव लड़ा नहीं सामने।
अच्छा, लेकिन अनुराग, ये भी आता है कि लाइक क्रिकेट का जब नाम आता है तभी आता है कि पॉलिटिशियन क्यों बने,
पॉलिटिशियन क्यों ना बने? आपत्ति क्या है पॉलिटिशियन के बनने में? अनुराग ठाकुर सन 2000 में 25 साल की उम्र में एक क्रिकेट एडमिनिस्ट्रेटर था, राजनेता नहीं था। लेकिन लगातार अच्छा काम करने के बाद जब वहां की सरकार ने बहुत राजनीति उसमें लेकर आई तो मैं चुनावी रणनीति राजनीति में आया, तीन बार सांसद बना। तो क्या आज मेरा ये गुनाह है कि मैं सांसद हूं?
लेकिन अनुराग, जैसे कि अब कैबिनेट एक्सपांशन की बात चल रही है, अगर केंद्र में अगर आप मंत्री बनते हैं तो क्या बीसीसीआई से इस्तीफा देंगे कि रहेंगे?
देखिए, जो बात आज है नहीं उसकी बात करनी क्यों? और मंत्री बनने से कोई बीसीसीआई छोड़ने का सवाल नहीं आता। बीसीसीआई आज भी मैं कई काम और करता हूं, मैं पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन हूं, बीजेपी के यूथ विंग का, भारतीय जनता युवा मोर्चा का मैं छह वर्षों से राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं, जो सबसे लंबा समय है।
युवा
मैं ओलंपिक एसोसिएशन का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, हॉकी इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट हूँ, तो कई काम, सांसद हूँ, कई और पद साथ में है, सब चलता है। मल्टीटास्किंग करना आज आप टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी कर सकते हैं। और मैं 18-20 घंटे और एक दिन में काम करता हूँ, 25 दिन सफ़र करता हूँ, लेकिन कोई ये नहीं कह सकता कि पद लिया है और काम नहीं किया।
अनुराग, ये भी आ रहा है कि बीसीसीआई का नाम बदला जाएगा, उसका हेडक्वार्टर शिफ्ट करने की भी कुछ बात चल रही है,
आप बहुत खबर रखती हैं। देखिए, नाम क्या है? बीसीसीआई का गठन कब हुआ? दिसंबर 1928 में, जब अंग्रेजों की हुकूमत थी, तब यह नाम इसलिए दिया गया Board of Control for Cricket in India. अरे हमें किसी का कंट्रोल क्यों करना है? हम कंट्रोल करने नहीं, वी आर द कस्टोडियन, हम संरक्षक हैं, हम इस गेम को आगे बढ़ाना चाहते हैं। We have to care for the fans, care for the players, care for the members. उनकी चिंता करनी है, देखभाल करनी है। और इसलिए मुझे लगता है ये कंट्रोल वाला शब्द जाना चाहिए। और जब मैंने ये बात अपने मेंबर्स के सामने रखी तो सबने इसको बहुत सराहा है और इसका नाम बदला जाएगा।
क्या होगा ना?
मुझे लगता है ये आप और मैं तय ना करें, ये मीडिया तय ना करें। आइए एक बार इस देश के फैन को मौका दें, वो सुझाव दें।
अगले एक महीने तक सब सुझाव मांगे जाएं। 120 करोड़ की जनता में सब लोग फेसबुक, ट्विटर पर मुझे या बीसीसीआई को सुझाव देंगे तो मुझे लगता है बहुत सारे सुझाव ऐसे आएंगे जिसकी हमने कल्पना नहीं की, क्योंकि फैन बहुत हटकर सोचता है।
आता वेळ झाली आहे एक ब्रेकची. ब्रेक नंतर आपण पुन्हा गप्पा मारणार आहोत अनुराग ठाकूरवर. ब्रेक नंतर तुमच्या सगळ्यांच्या पुन्हा स्वागत. लेकिन अनुराग, जब भी इंडिया पाकिस्तान की मैच की बात आती है तब कुछ पॉलिटिकल पार्टीज इसमें आ जाती है, खासतौर के महाराष्ट्र में आपकी सहयोगी शिवसेना इसका हमेशा से विरोध करती आ रही है कि पाकिस्तान के साथ मैच नहीं होना चाहिए। आपको नहीं लगता कि इसको लेकर कोई परमानेंट सॉल्यूशन की ज़रूरत है कि फैंस डिसाइड करें कि चाहिए कि नहीं, मैच देखना है कि नहीं?
देखिए, भावना हर व्यक्ति को अपनी व्यक्त करने का आज़ादी है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है, और मुझे लगता है कि किसी को जो कहना है वो कहे, लेकिन हंगामा करने से कुछ नहीं होता। जहाँ तक भारत पाकिस्तान की बात है, हम मल्टीनेशनल टूर्नामेंट्स में खेलते हैं, चाहे वो एशिया कप हो, वर्ल्ड कप हो, चैंपियंस ट्रॉफी हो, लेकिन जो बायलैटरल सीरीज़ है दो देशों के बीच में, वो अभी हम कई वर्षों से नहीं खेल रहे। उसका कारण है दो देशों के रिश्ते, संबंध, राजनयिक, राजनीतिक, दोनों तरह के संबंधों का फ़र्क पड़ता है। और जब भारत में भावना रहती है कि पाकिस्तान हिंदुस्तान की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करता है, आतंकवाद को बढ़ावा देता है, तो कहीं ना कहीं वो भावना और जागरूक होती और कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा प्रेशर और बनता है। और मुझे लगता है उचित समय का इंतज़ार करना चाहिए। जब सरकारों में संबंध अच्छे हों, बातचीत अच्छी हो, तब उस पर शुरुआत की जा सकती है।
आपको लगता है कि होगा मैच दोनों बीच देशों के बीच में फिर से?
देखिए, उम्मीद पर दुनिया कायम है, उम्मीद पर दुनिया कायम है। और भारतीय क्रिकेट को बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता हुआ या नहीं हुआ।
लेकिन जैसे कि पाकिस्तानी आर्टिस्ट जब यहाँ आके काम कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं, फिल्मों में काम कर सकते हैं, बॉलीवुड में, तो क्रिकेटर्स क्यों नहीं आते? जैसे आईपीएल में भी पाकिस्तान के क्रिकेटर्स को शामिल करने के लिए काफ़ी हंगामा होता रहा है।
देखिए, मैंने वही कहा कि सही समय हो, सही वातावरण हो, सही लोग हों, तो सही निर्णय भी होते हैं।
लेकिन आप चाहते हैं कि नहीं कि मैच होना चाहिए कि नहीं इंडिया पाकिस्तान के बीच में?
अनुराग ठाकुर के चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होता। देश क्या चाहता है ये बहुत महत्व रखता है और देश के हित में सदा निर्णय लिए जाते हैं।
अनुराग, इसके अलावा ये भी है कि आजकल लोग कहते हैं कि बहुत सारे क्रिकेट मैच बहुत हो रहा है, आपको नहीं लगता ये ओवर हो गया है अभी?
मुझे लगता है अभी तो शुरुआत है, इससे ज़्यादा होगा। डोमेस्टिक क्रिकेट में हम 928 मैच 1900 प्लेइंग डेज एक वर्ष में कराते हैं। उनके तीन सौ पैंसठ के वर्ष में 1900 दिन आप केवल बीसीसीआई के जो मेन क्रिकेट है वो है डोमेस्टिक क्रिकेट। लेकिन डोमेस्टिक क्रिकेट में कितने लोग देखने आते हैं, ये बड़ा चिंता का विषय है। हम उसको और रोमांचक बनाना चाहते हैं और आकर्षक बनाना चाहते हैं ताकि वहां पर लोग देखने आए।
और यही हमारा प्रयास है कि घरेलू क्रिकेट को और ताकतवर और फैंस के लायक बनाया जा सके।
लेकिन अनुराग, जैसे कि ये सवाल मेरे उसमें आ रहा है, जैसे कि हर किसी के उसमें होगा कि आपने जब तीन लोगों की कमेटी सेलेक्ट की, उसमें सचिन थे, तो सचिन ने तो ऑलरेडी रवि शास्त्री के अंडर में काम किया है, रवि शास्त्री इन सबसे बहुत सीनियर रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि ये बहुत अटपटा सा था तीन लोगों को आ, कमेटी में रखना? दे आर वेरी जूनियर. आप सुनील गावस्कर को रख सकते थे, कपिल देव को रख सकते थे।
देखिए, अगर आप इन तीनों का रिकॉर्ड देखें, सौरभ, सचिन और वीवीएस का, तो उनका बहुत लोगों से बहुत ऊपर रिकॉर्ड है। और जहाँ तक जूनियर सीनियर की बात है, सचिन तेंदुलकर धोनी की कप्तानी के अंदर भी खेले, सौरव गांगुली की कप्तानी के अंदर भी खेले जो उससे जूनियर थे। कपिल देव जैसे लोग जो कभी सुनील गावस्कर के नीचे खेलते थे, अल्टीमेटली सुनील गावस्कर को उनके कप्तानी के नीचे खेलना पड़ा। तो समय समय पर भूमिकाएं बदलती हैं। अनुराग ठाकुर सन 2000 में अध्यक्ष बने, लेकिन उससे पहले जब मैं उन्नीस सौ चौरानवे तक क्रिकेट खेला हूं तो MP Pandav Punjab cricket association के उस समय सेक्रेटरी थे 1990 के दशक में, लेकिन आज मैं बोर्ड का अध्यक्ष हूं तो आज भी वो पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन के सेक्रेटरी हैं। तो ये फर्क नहीं पड़ता कि क्या है, भूमिकाएं बदलती हैं, लेकिन कुल मिलाकर हर कोई क्रिकेट के उत्थान के लिए काम करता है। और जहां तक रवि शास्त्री की बात है, उनको जब डायरेक्टर की भूमिका दी गई, उन्होंने अच्छा काम इंडियन टीम के लिए किया है, लेकिन हम लोग एक हेड कोच ढूंढ रहे थे जो इंडियन टीम को अगले स्तर तक ले जाए। और मुझे पूर्ण आशा है जो मौका हमने अनिल कुंबले को दिया है वो भारतीय क्रिकेट को बुलंदियों पर लेकर जाएंगे। रवि शास्त्री का काम बहुत अच्छा रहा, हम उनके आभारी हैं, लेकिन अनिल कुंबले से हमें बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं।
अनुराग, हमसे बात करने के थैंक यू, धन्यवाद।
धन्यवाद।